इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के फोर्थ टी ट्वेंटी मैच में इंडिया ने साउथ अफ्रीका को 135 रनों से हरा दिया है और इंडिया इस सीरीज को थ्री वन से अपने नाम कर लिया है। इंडिया की तरफ से भाई साहब क्या बैटिंग की है, सिर्फ अभिषेक शर्मा आउट हुए थे, उसके बाद संजू सैमसन और तिलक वर्मा ने सेंचुरी ठोक दी। बात करें अभिषेक शर्मा की तो अभिषेक शर्मा की बैटिंग फिर से फॉर्म में आ गई है। उन्होंने लास्ट टू मैच में बढ़िया बैटिंग की है। उन्होंने थर्ड टी ट्वेंटी मैच में पच्चीस गेंदों में पचास रन और फोर्थ टी ट्वेंटी मैच में अट्ठारह गेंदों में छत्तीस रन मारे। और बात करें संजू सैमसन की तो वो तो ओपनर में अपना नाम दर्ज ही करा चुके हैं। पहले दो टी ट्वेंटी में शतक, उसके बाद दो टी ट्वेंटी में बतख और फिर से एक बार शतक आ चुका है। और संजू सैमसन पिछली पांच इनिंग में तीन हंड्रेड मार चुके हैं। एंड हिस्ट्री में Sanju Samson only wicket keeper बन चुके हैं जो तीन टी ट्वेंटी हंड्रेड मारे हैं। संजू सैमसन तो रिकॉर्ड के ऊपर रिकॉर्ड बनाए ही जा रहे हैं। And Sanju Samson only one player बन गए हैं जो एक साल के अंदर टी ट्वेंटी में तीन शतक मारने वाले बैट्समैन है। वही मैच खत्म होने के बाद संजू सैमसन बोलते हैं, मैंने अपने लाइफ में बहुत सारे फेल्योर्स का सामना किया है, got two hundred and get two ducks. मैंने खुद पर भरोसा रखा और हार्डवर्क किया और फिर से एक बार रिजल्ट आपके सामने है। लिटरली गाइस संजू सैमसन के साथ साथ तिलक वर्मा भी पूरी तरह छाए हुए हैं। संजू सैमसन ने तिलक वर्मा के साथ केवल छियासी गेंदों में दो सौ दस रन की पार्टनरशिप कर डाली, जिसमें से संजू सैमसन ने छप्पन गेंदों में एक सौ नौ रन बनाए और तिलक वर्मा ने केवल सैंतालीस गेंदों में एक सौ बीस रन बना डाले। वैसे तिलक वर्मा इस सीरीज में एक सौ अट्ठानवे के स्ट्राइक रेट से दो सौ चालीस रन ठोक दी, जिसमें पहले टी ट्वेंटी I में अठारह गेंदों में तैंतीस रन, दूसरे में बीस में बीस, तीसरे में छप्पन गेंदों में एक सौ सात रन और चौथे टी ट्वेंटी मैच में सैंतालीस गेंदों में एक सौ बीस रन मार दिए, जो अपने आप में एक ह्यूज परफॉर्मेंस है, जिससे तिलक वर्मा तीसरे टी ट्वेंटी और चौथे टी ट्वेंटी मैच में प्लेयर ऑफ the match भी बने। और साथ ही तिलक वर्मा फास्टेस्ट हंड्रेड मारने वाले प्लेयर्स में तीसरे नंबर पर आ गए हैं। पहले नंबर पर रोहित शर्मा जिन्होंने पैंतीस बॉल पर मारा, दूसरे नंबर पर संजू सैमसन जिन्होंने चालीस बॉल पर मारा और तिलक वर्मा तीसरे नंबर पर है जिन्होंने इकतालीस बॉल पर हंड्रेड मार दिया। मैच खत्म होने के बाद तिलक वर्मा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं, I am really thank to God and captain Surya Kumar Yadav to giving me this opportunity and showing faith in me. भाई साहब हंड्रेड कोई प्लेयर मारे लेकिन क्रेडिट सूर्य कुमार यादव को ही जा रहा है। वही मैच खत्म होने के बाद जब ट्रॉफी लेकर सेलिब्रेट करने का नंबर आया तो सूर्य कुमार यादव ने ट्रॉफी सेलिब्रेट करने के लिए यश दयाल और वैशाख विजय कुमार को दे दिया। Yes guys, captain Surya continues the legacy. दोस्तों बीच मैच में एक ऐसा मोमेंट आया जब बॉल एक गर्ल्स के चेहरे पर लग गई, जिसे संजू सैमसन ने दसवें ओवर में मार दिया था, जिसके बाद वो लड़की बुरी तरह रोने लगी थी, जिसके बाद संजू सैमसन ने हाथ दिखाकर उससे पूछा, बॉल ज्यादा तेज तो नहीं लगी। हालांकि संजू सैमसन ने बाद में उस लड़की से सॉरी भी बोला। दोस्तों बात करें सेकंड इनिंग की तो अर्शदीप सिंह ने हेनरी क्लैसन को जीरो रन पर ही पवेलियन भेज दिया और इसी के साथ अर्शदीप सिंह टी ट्वेंटी I में मोस्ट विकेट लेने वाले सेकंड बॉलर बन गए हैं। और वो चाहल से केवल एक विकेट दूर हैं। चाहल के छियानवे विकेट है और अर्शदीप सिंह के पचानवे विकेट है। उम्मीद है अगले मैच में भी ये भी रिकॉर्ड टूट जाएगा। तो दोस्तों फोर टी ट्वेंटी में आपको किस बैट्समैन की परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा बेस्ट लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।